नमस्कार दोस्तों आप लोग का एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel invest world में। दोस्तों कमेंट वाली सीरीज़ हमारे चैनल पर काफ़ी बढ़िया चल रही है और आप लोग भी काफ़ी बढ़िया बढ़िया कमेंट्स हमारे चैनल पर कर रहे हैं। देखिए दोस्तों, मेरी कोशिश भी यही रहती है कि आपके क्वेश्चन का मैं जल्द से जल्द उत्तर दे सकूं और यहां पर आपका एक एक डाउट मैं काफ़ी आसान और सरल भाषा में क्लियर कर सकूं। बाकी दोस्तों बात करते हैं आज की इस वीडियो पे अपने चैनल पर आए हुए कमेंट के बारे में। देखिए सन्नी सैनी जी ने हमारे चैनल पर एक कमेंट किया है। सबसे पहले तो सर आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। देखिए उनका जो कमेंट है वो एक 20,000 रुपये के, जी हाँ काफ़ी बड़ा अमाउंट वो अपना प्रति महीना यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहते हैं। 20,000 रुपये की वो अपनी SIP को इन्वेस्ट करना चाहते हैं। साथ ही साथ उन्होंने हमें यहाँ पर एक पोर्टफोलियो शेयर किया है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम उस पोर्टफोलियो का पूरा एक एनालिसिस करेंगे और साथ ही साथ जानेंगे कि कितना बेहतर वो फ्यूचर में परफॉर्म कर सकता है, किस तरह की उसकी पास्ट की परफॉर्मेंस रही है। दोस्तों इस पोर्टफोलियो को या इस इन्वेस्टमेंट प्लान को आप अपने पोर्टफोलियो या अपने इन्वेस्टमेंट से जोड़कर देख सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जान सकते हैं कि फ्यूचर में आपको भी किस तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट को प्लान करना चाहिए और फ्यूचर में कितना बढ़िया वो आपके लिए परफॉर्म कर सकता है। बाकी दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। देखिए दोस्तों वीडियो का बहुत ही ध्यान से देखिएगा और अंत तक हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो का पर्पस बनाने का यही है कि आपको इस इन्वेस्टमेंट प्लान को काफ़ी आसान और सरल भाषा में समझाया जा सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। देखिए यहाँ पर जो SIP का अमाउंट लेकर चले हैं वो यहाँ पर लेकर चले हैं 20,000 रुपये प्रति महीना। देखिए दोस्तों यहाँ पर जो उन्होंने हमें पोर्टफोलियो शेयर किया है उसमें यहाँ पर वो जो पहला फंड वो लेकर चले हैं वो यहाँ पर लेकर चले हैं Nippon India small cap fund. देखिए दोस्तों अगर यहाँ पर बात करें इसके थोड़े एनालिसिस की, अगर हम यहाँ पर बात करें सबसे पहले इसके फंड साइज़ की, तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 45,894 करोड़ रुपए का। अगर बात करें इसके एक्सपेंस रेशियो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.73% का। वहीं अगर हम बात करें अपने दूसरे mutual fund की तो वो हम यहाँ पर लेकर चले हैं टाटा small cap fund. देखिए अगर बात करें इसके भी फंड साइज़ की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 6289 करोड़ का। अगर बात करें एक्सपेंस रेशो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.31% का। अगर बात करें तीसरे mutual fund की तो वो यहाँ पर रहने वाला है Nippon India large cap fund. यहाँ पर हमें इसका फंड साइज देखने को मिलता है 21454 454 करोड़ का। अगर बात करें इसके एक्सपेंस रेशो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.82% का। चौथा फंड जो हमारा यहाँ पर रहने वाला है वो रहेगा UTI Nifty 50 index fund. अगर बात करें इसके फंड साइज़ की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 15,301 करोड़ रुपए का। अगर बात करें एक्सपेंस रेशो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.21% का। बात करें अगर अपने पांचवें फंड की तो वो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है Parag Parikh flexi cap fund. अगर बात करें इसके फंड साइज़ की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 55,034 करोड़ रुपए का। अगर बात करें एक्सपेंस रेशो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.58% का। देखिए नेक्स्ट जो हमारा mutual fund रहेगा वो रहेगा Motilal Oswal mid cap fund. अगर बात करें इसके फंड साइज़ की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 7972 CR। अगर बात करें एक्सपेंस रेशो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.64% का। बात करें अगर अपने लास्ट mutual fund की तो वो यहाँ पर रहने वाला है SBI large and mid cap fund. अगर बात करें इसके फंड साइज़ की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 20633 CR का। बात करें अगर एक्सपेंस रेशो की तो वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है 0.77%। देखिए ये mutual funds है जिनमें कि उन्होंने अपनी 20,000 रुपये की SIP को डाइवर्सिफाई किया है। देखिए दोस्तों, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ इन सभी कैटेगरीज की तो देखिए अगर सबसे पहले बात करें फंड साइज़ की तो किसी भी फंड का फंड साइज़ हमें ये बताता है कि लोगों द्वारा अभी तक उस फंड में कितना पैसा इन्वेस्ट किया जा चुका है। अगर बात करें एक्सपेंस रेशो की तो देखिए किसी भी mutual fund द्वारा, किसी भी फंड मैनेजर द्वारा उस mutual fund को मैनेज करने के लिए एक एनुअली मेंटेनेंस चार्ज लिया जाता है। ये जितना कम रहेगा उतना फ़ायदा उस mutual fund में आपको होगा। वहीं दोस्तों अगर बात करें इन कैटेगरीज की तो देखिए मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से सेबी द्वारा निर्धारित नियमों के अनुसार जिन कंपनीज़ की रैंकिंग 1 से लेकर 100 तक होती हैं वो सभी जो हैं मिड लार्ज कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज़ की रैंकिंग 101 से लेकर 250 तक होती हैं वो सभी जो है मिड कैप कैटेगरी में आती हैं, और जिन कंपनीज़ की रैंकिंग 251 से लेकर 500 तक होती हैं वो सभी जो है स्मॉल कैप कैटेगरी में आती हैं।
बाकी दोस्तों अगर यहाँ पर बात करें निफ्टी 50 इंडेक्स फंड के बारे में, इस कैटेगरी के बारे में, तो देखिए इस स्टॉक की जो स्टॉक मार्केट की टॉप 50 कंपनीज है उनमें आपके पैसे को यहाँ पर इन्वेस्ट किया जाएगा। वहीं अगर हम बात करें फ्लेक्सी कैप की, तो देखिए यहाँ पर फंड मैनेजर को थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी होती है कि वो मार्केट के डाइवर्जन के हिसाब से अपने पैसे को डाइवर्ट कर सकता है। अगर फंड मैनेजर को लगता है कि मार्केट का झुकाव अभी लार्ज कैप की तरफ है तो वो अपने पैसे को लार्ज कैप की तरफ डाइवर्ट कर देता है। वहीं अगर फंड मैनेजर को लगता है कि मार्केट का झुकाव अभी स्मॉल कैप की तरफ है तो वो अपने पैसे को स्मॉल कैप में बढ़ा देता है। बाकी दोस्तों अगर यहाँ पर बात करें इन फंड्स के पास्ट के रिटर्न्स के बारे में, देखिए अगर सबसे पहले यहाँ पर देखिए मैं 3 ईयर या 5 ईयर रिटर्न्स की बात नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर इन फंड्स के एक ऑल ओवर रिटर्न्स लेकर चलूँगा। अगर बात करें सबसे पहले अपने पहले फंड की, तो यहाँ पर हमें जो रिटर्न्स है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं 26.88% के। बात करें अगर अपने दूसरे mutual fund की, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं रिटर्न्स 27.16% के। बात करें अगर तीसरे mutual fund की, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं 17.14% के। यहाँ पर हमें अपने रिटर्न्स देखने को मिलेंगे 13.51%। बात करें Parag Parikh की, तो यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं 20.61% के। नेक्स्ट हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे 24.08% के। बात करें अगर लास्ट mutual fund की, तो यहाँ पर हमें रिटर्न्स देखने को मिलेंगे 17.77% के। देखिए दोस्तों अब यहाँ पर एक कैलकुलेटर के माध्यम से समझते हैं कि अगर 20,000 रुपये के ऐसा कोई फंड्स में यहाँ पर डाइवर्सिफाई किया जाता है तो फ्यूचर में कितना बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। अगर यहाँ पर बात करें सबसे पहले SIP amount हम यहाँ पर लिख लेते हैं, जो कि रहेगा 20,000 रुपये प्रति महीना का। अगर बात करें रिटर्न्स की, तो देखिए यहाँ पर इन सारे mutual funds की हम एक एवरेज रिटर्न लेकर चलेंगे और एवरेज रिटर्न भी मैं यहाँ पर थोड़े कम ही लेकर चलूँगा। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ रिटर्न की, तो मैं यहाँ पर मात्र 16% के रिटर्न लेकर चलूँगा। हो सकता है कि फ्यूचर में आपको 16% से भी ज़्यादा के रिटर्न्स देखने को मिले, लेकिन mutual funds में रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं होती। पास्ट के रिटर्न्स हमें कभी भी फ्यूचर के रिटर्न्स की कोई गारंटी नहीं देते, इसीलिए मैं यहाँ पर रिटर्न्स थोड़े कम ही लेकर चलूँगा। अगर बात करें यहाँ पर ड्यूरेशन की, देखिए जो पहली ड्यूरेशन हम यहाँ पर लेकर चलेंगे वो हम यहाँ पर लेकर चलेंगे 10 ईयर्स की। तो इन 10 सालों में जो यहाँ पर आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा 24 लाख रुपए का, और जो फाइनल अमाउंट आपका यहाँ पर बनेगा वो यहाँ पर बनेगा 59.29 लाख का। वहीं अगर हम ड्यूरेशन को थोड़ा बढ़ा दें, मान लीजिए ड्यूरेशन हम यहाँ पर 15 ईयर्स की कर लें, तो जो यहाँ पर आपका अमाउंट इन्वेस्ट होगा 15 सालों में वो इन्वेस्ट होगा 36 लाख रुपए का, और जो फाइनल अमाउंट आपको देखने को मिलेगा वो यहाँ पर देखने को मिलेगा लगभग लगभग 1.5 करोड़ रुपए का। अगर ड्यूरेशन को थोड़ा आप और बढ़ा दें, मान लीजिए ड्यूरेशन आप यहाँ पर 20 ईयर्स की कर लें, तो जो आपका यहाँ पर अमाउंट इन्वेस्ट होगा वो इन्वेस्ट होगा 48 लाख का, और जो फाइनल अमाउंट आपका यहाँ पर बनेगा वो बनेगा 3.5 CR, लगभग लगभग 3.5 करोड़ रुपए का अमाउंट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों, यही खासियत होती है लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट की। अगर आप अपने पैसे को लॉन्ग टाइम के लिए इन्वेस्ट करते हैं तो आपको फ्यूचर में एक बैलेंस वे में रिटर्न्स भी नज़र आते हैं और एक अच्छी अमाउंट आप अपने फ्यूचर के लिए वहाँ से बना सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प हुई होगी, वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रही होगी। देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, हमारा काम अच्छा लगे तो हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोगों का भी कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, किसी तरह कोई पोर्टफोलियो एनालिसिस है जो कि आप हमारे चैनल पर चाहते हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बाकी दोस्तों ये कोई रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आपके लिए बनाई गई है। किसी भी तरह की इन्वेस्टमेंट से जुड़ी हुई एडवाइस ये वीडियो नहीं देता है। बाकी दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।